Hello everyone, welcome to my channel wheel of fortune double one double one. कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे हो गाइस। सो आज की जो रीडिंग है वो candle wax reading होगी और आज हम देखेंगे कि आपके दिल और दिमाग में जो भी इंसान है उनके दिल में आपके लिए क्या है, वो पहले क्या फील करते थे आपके लिए और अब करंटली क्या फील करते हैं। तो दोनों की फीलिंग्स को हम कंपेयर करेंगे, पास्ट की फीलिंग्स एंड करंट की फीलिंग्स के बीच में कंपैरिजन करेंगे कि उनकी फीलिंग्स क्या चेंज हुई है या फिर सेम टू सेम है, कांस्टेंट है फीलिंग्स, और अगर चेंज हुई तो किस तरीके से चेंज हुई है, सब कुछ डिटेल में देखेंगे। सो एक टाइमलेस रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, आप सबके लिए है, आप सब देख सकते हो। पेड पर्सनल रीडिंग्स के लिए, एनर्जाइज जेमस्टोन्स क्रिस्टल्स के लिए, ऑनलाइन Tarot क्लासेस के लिए, ऑनलाइन कैंडल कोर्स के लिए, एक्टिवेटेड मिस्ट स्प्रे या रेमेडीज़ के लिए आप मुझे गिवन व्हाट्सएप नंबर पर, इंस्टा आईडी पर कांटेक्ट कर सकते हो। सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है और आपको मेरे वीडियो में मेरा व्हाट्सएप नंबर भी दिख रहा होगा, तो आप ज़रूर मैसेज कर सकते हैं। कॉल्स अवेलेबल नहीं है तो कॉल मत कीजिएगा, मैसेज कीजिएगा। इन केस अगर आपको रिस्पॉन्स नहीं मिला है मैसेज भेजने के बावजूद तो फिर से मैसेज कीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं आज की कैंडल वैक्स प्रेडिक्शन को। सबसे पहले हम चेक करेंगे कि आपके पर्सन की, यानी कि जिनके बारे में भी आप सोच रहे हो, जिन्हें भी आप चाहते हो या जिनके बारे में जानना चाहते हो, उस इंसान के पास्ट में फीलिंग्स आपको लेकर क्या थी। ठीक है, ये बेसिकली एक लव रीडिंग है। सो आप अपने करंट पार्टनर के लिए, एक्स पार्टनर के लिए, क्रश के लिए, किसी ऐसे फ्रेंड के लिए जिनके लिए आपकी फीलिंग्स थी मन में, या आपके हस्बैंड वाइफ के लिए, ठीक है, किसी के लिए भी आप देख सकते हो। बेसिकली आपके लव इंटरेस्ट, ठीक है, सिचुएशनशिप और सेम जेंडर रिलेशनशिप, सबके लिए, सबके लिए। ओके, सो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं। तो जब तक मैं स्टार्ट कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ रिलैक्स कीजिए। हाँ, ओके, लेट्स सी कि आप जिनके बारे में सोच रहे हो उस इंसान के दिल में आपके लिए क्या था, क्या है। ओके, लेट्स सी। सबसे पहले चेक करेंगे आपके पर्सन की पास्ट की फीलिंग्स आपके लिए, कि पहले उनके भावनाएं आपके प्रति कैसी थी, क्या थी, क्या सोच विचार थे उनके आपके प्रति। ठीक है, सो ये सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं। Okay, let's start.
ओके, सबसे पहली चीज़ मुझे दिख रही है कि पास्ट में आपके पर्सन आपके प्रति बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड थे, मतलब इतने ज़्यादा अट्रैक्टेड थे जितने आप भी उनके तरफ प्रति या उनके तरफ नहीं थे, ठीक है। तो मुझे लग रहा है कि इनके अंदर एक अलग ही तरीके का जुनून काम करता था पहले आपके प्रति, आपके तरफ बहुत ही ज़्यादा आकर्षित थे, ठीक है। इतने ज़्यादा आकर्षित थे कि उनको बस आपको देखने का बार बार मन करता था, आपको अपने करीब महसूस करने का मन करता था। और मुझे दिख, दिख रहा है कि इस तरीके का अट्रैक्शन था आ, कि you know वो आपके प्रति ज़्यादा अट्रैक्टेड थे पास्ट में, मतलब आपके दिल में उतना कुछ नहीं था, आपके मन में हो सकता है प्यार था बट अट्रैक्शन उतना नहीं था। बट इस इंसान के दिल में बहुत जुनून था, बहुत अट्रैक्शन था आपके प्रति एंड आपको लेकर बहुत ऑब्सेस थे, ठीक है। मतलब मुझे लग रहा है कि जितना आप उन्हें चाहते थे पहले और या फिर जितना आप उनके प्रति इंटरेस्टेड थे, उनसे कहीं गुना ज़्यादा ये पर्सन पास्ट में आपके प्रति इंटरेस्टेड थे और इनको मन होता था कि ये हर एक पल आपके साथ बिताए, ठीक है, हर एक पल आपके साथ रहे, ऐसे इनकी एनर्जीज रहती थी। ओके, एंड मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि ये पर्सन पहले ज़्यादा you know passionately connected थे आपके साथ, एनर्जेटिकली कनेक्टेड थे आपके साथ। वो उतना इमोशनली फील नहीं कर पाते थे कि they are in love, या फिर मुझे यहाँ पे प्यार की इन्वॉल्वमेंट थोड़ी कम नज़र आ रही है, बट वो आकर्षण, वो ऑब्सेशन मुझे आपके पर्सन के दिलो दिमाग में आपके प्रति छाया हुआ दिख रहा है। तो पास्ट में इनकी जो एनर्जीज थी, इनकी जो फीलिंग्स थी, वो बहुत मैग्नेटिक थी, ठीक है। ये बहुत फैंटसाइज भी करते थे आपको लेकर, एटीन प्लस एनर्जी भी दिख रही है यहाँ पर, ठीक है। एंड डे ड्रीमिंग करते थे आपके लिए। उन्हें बस मन होता था कि you know आपको कडल करे, हग करे, किस करे, आपके पास रहे, आपको देखे, आपके साथ घूमने जाए, आपके साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करे, प्राइवेट टाइम स्पेंड करे, ठीक है, डेली आपसे बात करे। और ऐसा जुनून कि बिना बात किए सोना नहीं है, <laughs> इस तरीके की एनर्जी मुझे दिख रही है। तो थोड़ी सी चाइल्डिश एनर्जी आपके पर्सन की तरफ से दिख रही है, बट इनकी इन्वॉल्वमेंट, ठीक है, चाहे आप उसे फिजिकल मैटर में कहो या एनर्जेटिकल मैटर में कहो, आपके पर्सन की आपसे ज़्यादा थी आपके प्रति, ठीक है। आपका हो सकता है कि इमोशनल इंक्लिनेशन ज़्यादा था कि हाँ आप इमोशनली इनके लिए फील करते थे पास्ट में, आपके दिल में प्यार था इनके प्रति, बट इनका मुझे उल्टा नज़र आ रहा है। इनका मुझे नज़र आ रहा है कि ये ज़्यादा जुनून, जुनूनियत वाला you know connection ये फॉर्म कर रहे थे एंड फील कर रहे थे, एंड उतना ज़्यादा इनका ध्यान नहीं था कि मुझे प्यार है या नहीं, बट ये आपको लेकर आपके दीवाने थे, ये चीज़ मुझे यहाँ क्लियरली दिख रही है, ठीक है। बट पास में मुझे दिख रहा है कि उतना ज़्यादा इमोशनली ये फील नहीं कर पाए थे क्योंकि आ, इनका अट्रैक्शन लेवल और इनका पैशनेट होने का लेवल इतना ज़्यादा था कि आ, वो लव को एंड इमोशंस को you know suppress कर देता था। ऑल दो पैशनेट जो एनर्जी है वो भी एक इमोशन ही है जो निकलती है, ठीक है। So yes, love was there, but उससे भी ज़्यादा इस पर्सन को आपकी प्रेजेंस चाहिए थी। ये पर्सन के दिल में एक, एक दिमाग में एक अलग ही लेवल का ऑब्सेशन चलता था, ठीक है, कि उन्हें बस आप चाहिए हो, उन्हें हर पल आपको देखना है, आपसे बात करना है, आपके बारे में जानना है, आप कहाँ जा रहे हो, किसके साथ जा रहे हो, किससे बात कर रहे हो, कोई आपके आसपास नहीं रहना चाहिए। तो they were very very possessive, ठीक है। ये चीज़ हो सकती है टॉक्सिक होके भी निकली हो बहुत बार पास्ट में आपके साथ, but yes they were possessive about you, ठीक है। They were insecure but not in a bad way, ठीक है। इनको ऐसा था कि मैं इसे संभालूंगा या संभालूंगी, ठीक है, मैं मुझे इसका ख्याल रखना है। जैसे एक होता है ना मदर सन डायनामिक, कि एक मॉम एक मदर जो होती है उसको बहुत टेंशन होती है अपने बच्चे की, बच्चा कहाँ है, क्या कर रहा है, सही है या नहीं, कुछ गलत तो नहीं कर रहा है, ओवर थिंकिंग करना, ठीक है। तो ये सब आपके पर्सन के दिल में ज़्यादा चलता रहता था एंड इनका ज़्यादा से ज़्यादा वक्त you know आपके बारे में सोचने में और आपके लिए प्लानिंग करने में एंड ओवर थिंकिंग करने में ही बीतता था। ये चीज़ भी मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि पहले पहले तो आप उतने इन्वॉल्व नहीं थे, लेकिन ये पर्सन पहले से ही बहुत इन्वॉल्व हो चुके थे आपके प्रति, ठीक है। कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा सपने देखने लग गए थे कि इन्हें आप चाहिए हो या आपको लाइफ पार्टनर के रूप में देखने लग गए थे। सब कुछ इन्होंने you know decide कर लिया था कि इसी के साथ मुझे जीना है, मरना है, कस्में खानी है, आ, सब फेस करना है लाइफ में। तो they were very impulsive at the beginning of your connection, ठीक है। मतलब इम्पल्सिवली वो डिसीजन लेते थे। स्टार्टिंग में ही उन्होंने इतना दिमाग नहीं लगाया था कि स्लोली स्लोली आगे बढ़ते हैं या ये करके देखते हैं वो करके देखते हैं। तो आप हो सकता है कि थोड़े स्लो मूवमेंट वाले पर्सन थे कि you know आप धीरे धीरे चीज़ों को देखना चाहते थे समय के साथ साथ कि रिश्ता कैसा चल रहा है, इंसान कैसे हैं हमारे लिए। बट ये इंसान स्टार्टिंग से ही आपके प्रति इन्वॉल्व हो चुके थे पूरे तरीके से, ठीक है। और इतनी ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट थी कि ये बस आपके बारे में और कैसे रिश्ते को आगे बढ़ाना है, कैसे आपके पास रहना है, इसकी कोशिशें, इसके पैंतरे ढूंढते रहते थे कि ऐसा क्या करें कि उन्हें आपको आपको बार-बार देखने का मौका मिले, बार-बार आपसे बात करने का मौका मिले, बार-बार आपसे मिलने का मौका मिले। तो वही इनका जो है मेन गोल रहता था पास्ट में, ठीक है। तो पास्ट की फीलिंग्स मुझे ऑल्दो थोड़ी सी चाइल्डिश बट बहुत प्यारी एनर्जी दिख रही है, क्योंकि ऐसी फीलिंग्स तब होती है जब लाइफ में फर्स्ट लव होता है, या फिर आप देखे होंगे स्कूल टाइम वाला जो प्यार होता है, जो टीनेज वाला लव होता है, उसमें इस तरीके की इनोसेंस या इस तरीके की अलग ही लेवल की मैग्नेटिक एनर्जी काम करती है, जहाँ पे you know एक दूसरे के बिना रहा नहीं जाता है, एक अलग ही बेचैनी तड़प महसूस होती है, अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। तो आपके पर्सन श्योर थे, मतलब पास्ट में उन्होंने जो भी आपके लिए करा है, ठीक है, आपको स्पेशल फील करवाना, आपसे प्यारी प्यारी बातें करना, आपके साथ मोमेंट बिताना, आपके साथ घूमने जाना, आप समझ लीजिए कि जो भी पास्ट में उन्होंने अच्छी चीज़ें करी हैं आपके साथ, वो सब कुछ जेन्युइन था, ठीक है। उनके दिल से निकल के वो चीज़ आई थी। ऐसा नहीं था कि वो फॉर्मेलिटी निभा रहे थे या फेक कर रहे थे, प्रिटेंड कर रहे थे या इम्प्रेस करने के लिए बस कर रहे थे। नो, पास्ट की एनर्जी मुझे दिख रहा है कि आपके पर्सन बहुत क्लियर थे, भले उनका एज कुछ भी हो, कैसे भी सिचुएशन में वो थे पास्ट में, आपको लेकर श्योर थे, आपके साथ वो क्या कर रहे हैं उसको लेकर भी वो श्योर थे एंड क्लियर थे, ठीक है। तो इकट्ठी वाली एनर्जी दिख रही है, स्कैटरिंग या बैक एंड फोर्थ, आगे पीछे होना, अन, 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 अनश्योरिटी, ये सब एग्जिस्ट नहीं कर रहा था आपके पर्सन के फीलिंग्स में पास्ट में, ठीक है। हम आगे अब करंट की feelings, PRESENT की feelings चेक करेंगे, बट पास्ट की एनर्जी मुझे ऑल्दो हाँ दिख रहा है कि बहुत प्यार में डूब नहीं गए थे, लेकिन हाँ आपकी खूबसूरती में, आपकी अच्छाई में ज़रूर डूब गए थे ये पूरी पूरी तरीके से, ठीक है। तो चलिए इस कैंडल को साइड में मेल्ट होने देती हूँ। अब हम PRESENT की करंट फीलिंग्स चेक कर लेते हैं आपके पर्सन के आपके लिए। अब हम देख लेंगे आपके पर्सन की PRESENT करंट फीलिंग्स आपके लिए क्या है। वो तो पास्ट की फीलिंग्स थी, तो अब देख लेते हैं कि क्या कुछ चेंजेस हुए हैं या पहले वो जैसा फील करते थे अब भी सारी फीलिंग्स, सारे इमोशंस सेम टू सेम है। Let's check. Video को ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है। इससे पॉजिटिव ऑरा क्रिएट होती है, ग्रेटफुलनेस आपके तरफ से शो होती है यूनिवर्स को, ठीक है, जिससे यूनिवर्स आपको और भी ज़्यादा ब्लेसिंग्स देते हैं। Okay, let's see, let's see guys कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या हैं अभी की, ठीक है, आपके लिए। Okay, let's start. Okay okay, मुझे यहाँ दिख रहा है कि PRESENT की जो फीलिंग्स हैं आपके पर्सन की आपके प्रति, उन्हें कहीं ना कहीं ऐसा पास्ट से लेके अब तक ऐसा रियलाइज़ हुआ है कि जितना वो आपको समझते हैं या स्पेस देते हैं, फ्रीडम देते हैं या आपको लेकर पैशनेट होते हैं, इनके मन में एक अलग ही आग जलती रहती है आपके लिए, उस लेवल का प्यार, उस लेवल का आग, उस लेवल का रोमांटिक फीलिंग शायद आपके दिल में अभी तक वो ग्रो नहीं कर पाए हैं अपने प्रति, मतलब आ, आ, आपके अंदर उनके प्रति। तो उन्हें कहीं ना कहीं ऐसा फील होता है कि इन लाइक इनको ऐसा फील होता है कि चीज़ें बहुत बार वन साइडेड हुई हैं, या उन्हें ऐसा फील हुआ है कि आप उनको समझ नहीं पाए हो। उन्हें ऐसा बहुत बार फील हुआ है कि जितना वो आपके तरफ अट्रैक्टेड हैं उतने आप उनके तरफ अट्रैक्टेड नहीं हो हर एक तरीके से, ठीक है। उन्हें ऐसा फील होता है कि हाँ प्यार है ठीक है, लेकिन जो बाकी फैक्टर्स हैं वो ऊपर नीचे है, ठीक है, कोई उसमें एटी परसेंट है तो कोई ट्वेंटी परसेंट है। तो आपके पर्सन को कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि वो जितना शायद इन्वॉल्व हुए हैं पहले, उतने इन्वॉल्व आप नहीं हो और अभी तक आपकी वो एनर्जी उन्हें दिखी नहीं है, मिली नहीं है। ना ये हो सकता है कि एक मिसअंडरस्टैंडिंग हो, ठीक है, कन्फ्यूजन हो, लेकिन मुझे यहाँ दिख रहा है कि आपके पर्सन पास्ट में बिल्कुल भी डिसअपॉइंटेड नहीं थे, because uh, उन्हें ऐसा फील होता था कि आप अच्छे से रेसिप्रोकेट कर लोगे एंड अगर टाइम भी लगेगा तो एक वक्त ज़रूर आएगा जो जब उन्हें उन्हीं की तरह वो एनर्जी आपके अंदर भी देखने को मिलेगी, ठीक है।
आपके पर्सन हो सकते हैं बहुत इंथुजियास्टिक हैं, बहुत एनर्जेटिक हैं, बहुत लविंग हैं, मस्ती मजाक करने वालों में से हैं, बट उसके अपोजिट हो सकता है आप हो, ठीक है, शांत स्वभाव के, सोच विचार करके चीज़ों को करने वाले, ठीक है, और थोड़े से गंभीर रहते हो, सोबर रहते हो, ठीक है, उतनी मस्ती वस्ती करना पसंद नहीं है आपको, या करते भी हो तो एकदम you know public place में करना पसंद नहीं है। सो, वही चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है कि आपके पर्सन को ऐसा फील हुआ है कि जो वो लव या जो अंडरस्टैंडिंग लेवल वो आपके अंदर भी क्रिएट करना चाहते थे और जिस लेवल का रेसिप्रोकेशन वो चाहते थे कि वो जो दे रहे हैं वो उन्हें रिटर्न मिले, उन्हें कहीं ना कहीं डिसअपॉइंटमेंट फेस करनी पड़ी है, ठीक है। नाउ आपको लग सकता है कि you know आपने पूरा प्यार दिया है उनको, आपने उनके लिए सब कुछ करा है, बट हो सकता है कि जिस तरीके से उन्हें आपका प्यार चाहिए था उस तरीके का प्यार उन्हें आपसे नहीं मिल पाया है, नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। ये पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है। बहुत बार ऐसा होता है कि लोगों के एक्सपेक्टेशंस अलग-अलग होते हैं, ठीक है। लोगों को प्यार जो पाना होता है ना वो अलग-अलग तरीके होते हैं उस पर। अब हम जिस तरीके से किसी को प्यार कर रहे हैं ज़रूरी नहीं कि उसमें वो सेटिस्फाइड हो जाए। ज़रूरी ऐसा भी हो सकता है कि जैसा हम उन्हें प्यार करना चाहते हैं उस तरीके का प्यार की उन्हें ज़रूरत ही नहीं है, उन्हें किसी और तरीके का प्यार चाहिए, ठीक है। तो वो चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है कि आप दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट बहुत बार हुई है, जिससे उन्हें ऐसा फील हुआ है कि आप उनके प्यार को समझ नहीं पाए हो और ना वो आपको समझ पाते हैं, ठीक है। उन्हें ऐसा फील होता है करंटली कि चीज़ें इतनी बदल गई है कि पहले जो एक बचपना था, जो इनोसेंस था, वो इतनी ज़्यादा मैच्योरिटी में बदल गई है कि चीज़ों को डिस्टेंट कर दिया है, ठीक है। अब आप दोनों को सोचना पड़ता है कुछ करने के पहले, कुछ फील करने के पहले, कुछ एक्सप्रेस करने के पहले, या कुछ you know खुद से डिसाइड करने के पहले, या एक्सपेक्टेशंस रखने के पहले भी कि मैं ऐसा सोचूं या नहीं उसके प्रति, वो मेरे लिए कर पाएगा या नहीं, कर पाएगी या नहीं, मुझे उसके लिए ये करना चाहिए या नहीं। तो आपके पर्सन कहीं ना कहीं फील कर रहे हैं कि जो इनोसेंस था मेरे अंदर, उसके अंदर भी, वो पता नहीं कहाँ वैनिश हो गया है समय के साथ साथ, है ना। अब चीज़ें बहुत ज़्यादा चेंजेस हो गई हैं एंड uh, अब मुझे ऐसा फील होता है कि ये मेरे तरफ उतने इन्वॉल्व नहीं है एंड मुझे भी शायद इतना इन्वॉल्वमेंट नहीं दिखाना चाहिए, ठीक है। तो आपके पर्सन टू बी ऑनेस्ट मुझे दिख रहा है कि पास्ट से uh, उनकी फीलिंग्स में तो चेंजेस नहीं आए हैं, लेकिन उनके थॉट प्रोसेस में चेंजेस आए हैं। उन्हें कहीं ना कहीं ऐसा फील हुआ है, चाहे हो सकता है आपने इंटेंशनली फ़ील करवाया हो या किसी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से हो सकता है फ़ील हुआ हो, लेकिन इनको फ़ील हुआ है बहुत बार कि इनको इतना पैशनेट, इतना रोमांटिक, इतना इमोशनली एक्सप्रेसिव नहीं होना चाहिए। शायद आपको उनकी ये हरकतें पसंद नहीं हैं, शायद उनका भी आपकी तरह शांत रहना और आपके अकॉर्डिंगली चलना सही होगा, शायद उनका खुल के जीना, खुल के आपको प्यार जताना में भी आपको पसंद नहीं है। तो धीरे-धीरे उन्होंने अपने आप को ब्लॉक करा है, ठीक है, क्योंकि उनको कहीं ना कहीं ऐसा फील हुआ है कि वो जिस लेवल पे आपको एक्सप्रेस करते हैं, दिखाते हैं या आपके लिए चीज़ें करना चाहते हैं, शायद आपको उन सारी वो सारी चीज़ें, वो सारे बिहेवियर नापसंद हैं ना, आपको अच्छा नहीं लगता उनका इतना ज़्यादा पैशनेट होना या एक्सप्रेस करना, शो करना या आपके करीब आना। तो कहीं ना कहीं उन्होंने धीरे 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 you know अपने आप को थोड़ा सा डिस्टेंस करा एंड डिस्टेंस करने के बाद उन्हें ये फील होने लगा कि आप you know पहले से ही इनके प्रति इन्वॉल्व हो ही नहीं, जिस वजह से हो सकता है कि आपके अंदर अट्रैक्शन की कमी है या फिर अट्रैक्शन है भी तो उनको महसूस नहीं हो पाती है। तो आपके पर्सन के दिलो दिमाग में करंटली बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग ग्रो हो चुकी है, जो कि पहले नहीं थी। पहले सब कुछ बहुत क्लियर था, पहले उन उनका दिन आपसे शुरू आपसे ख़त्म होता था, पहले उन्हें सब अच्छा लगता था आपके साथ, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे उनको अनवर्दी फील होने लगा किसी ना किसी वजह से, किसी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से उन्हें धीरे धीरे ऐसा फील होने लगा कि आपको उनका प्यार नहीं पसंद या उन्हें आ, आपको उनका प्यार उतना नहीं चाहिए, या फिर वो रहे ना रहे आपको फ़र्क नहीं पड़ता, या फिर उन्हें ऐसा बहुत बार फील हुआ है कि आपने उनके ऊपर डाउट करा है या फिर क्वेश्चंस करा है और you know और उन पे विश्वास नहीं करा, जिससे जिसकी वजह से उनका जो फाउंडेशन था, बिलीफ सिस्टम था, वो भी टूटा, ठीक है। एंड उनकी भी फिर धीरे धीरे वो इनोसेंस, वो श्योरिटी कि मुझे इसके साथ ही आगे बढ़ना है, यही मेरी सब कुछ है, यही मेरा सब कुछ है, वो बिलीफ सिस्टम इनका धीरे धीरे टूटने लगा, ठीक है, जिससे वो थोड़े उनके होप्स धीरे धीरे कम होने लगे, ठीक है। लेकिन अभी भी मुझे दिख रहा है कि पास्ट की जो feelings थी उनकी, अभी भी वो feelings अभी भी इंटैक्ट है, बट वो अंदर कहीं छुपी हुई है, ठीक है। अभी भी वही अट्रैक्शन है, वही पैशन है, वही इच्छाएं हैं कि आपके साथ ही आगे बढ़ना है, आपके साथ ही सब करना है, बट वो कहीं ना कहीं छुप गई है दिमागी थॉट्स के पीछे, ठीक है। तो अभी भी इनके मन में होप है कि कुछ हो सकता है, लेकिन अब वो कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता इनको कि मैं करके रहूँगा, मैं सक्सेसफुल बना के रहूँगा या रहूँगी, ठीक है, आ, मुझे यही चाहिए। इनको डर लगता है कि what if you don't want the thing, क्या होगा अगर आप ना चाहो तो बाद में। पहले उनको ये नहीं था, उनको कोई टेंशन नहीं था, पहले उनको लगता था कि वो जैसा चाहेंगे, वो जो करेंगे वही हो जाएगा, आप भी उनमें साथ रहोगे, उस आप भी उसमें अपनाओगे। बट सिचुएशन में बदलाव आने की वजह से उससे उन्हें ऐसा लगा है कि नहीं, हर टाइम वो जो चाहते हैं या वो जैसा सोचते हैं ज़रूरी नहीं कि आप उसमें एग्री करो, आप हो सकता है कि उसमें you know मना भी कर दो या आप उनसे दूर भी चले जाओ, आप उनको छोड़ के भी जा सकते हो। तो ये सारी चीज़ें उन्हें फ़ील हुई है, जिससे उनके मन में कहीं ना कहीं इनसिक्योरिटीज़ पैदा हुई है, जिसके वजह से उनके अंदर के रोमांस को इन्हीं इनसिक्योरिटीज़ ने कहीं ना कहीं मार दिया है। और अभी भी इनके दिल में बहुत प्यार है, पहले से ज़्यादा प्यार है, क्योंकि उनके अट्रैक्शन को, जब उनके अट्रैक्शन you know दबने लगी तब उन्होंने फील करा है कि they love you definitely a lot, but वो किसी चीज़ में अब फोर्सफुली नहीं हो सकते या फिर इस तरीके से बिहेव नहीं कर सकते जहाँ पे आप उन्हें बर्दाश्त करो, ठीक है, क्योंकि उन्हें कहीं ना कहीं ऐसा फील हुआ है कि आपने उन्हें बर्दाश्त किया है, झेला है, ठीक है, जो कि हो सकता है सच हो ना हो, लेकिन मिसअंडरस्टैंडिंग तो आप दोनों के बीच में समय के साथ साथ ज़्यादा क्रिएट हुई है, जो कि नहीं होनी चाहिए थी। तो ये आपके पर्सन की करंट PRESENT की feelings है गाइस। ओके, सो इस कैंडल को मैं साइड में कर देती हूँ, पूरा मेल्ट होने दूँगी।
सो, यही चीज़ यहाँ पर क्लियरली दिख रही है गाइज। ओके, सो देखिए प्यार, इमोशंस, अट्रैक्शन, लव एंड इनका जो मन के अंदर जो इंथुजियास्टिक एनर्जी मुझे दिख रही है वो अभी भी है, वैनिश नहीं हुई है, ख़त्म नहीं हुई है, बट अंदर कहीं ना कहीं छुपी हुई है। तो इसको निकलने के लिए कहीं ना कहीं मिसअंडरस्टैंडिंग जो है उसे हटानी होगी। क्लियर कम्युनिकेशन, कॉम्प्रिहेंशन, मतलब जो बात आप दोनों एक दूसरे से कर रहे हो उसे समझने की कोशिश करना। ऐसा नहीं कि कोई सामने वाला कुछ कह रहा है तो उसमें आर्ग्यू करना स्टार्ट कर देना या अपने पॉइंट को वैलिडेट करने की कोशिश करना, जस्टिफाई करने की कोशिश करना, ठीक है। सो मुझे यहाँ दिख रहा है कि आपका कनेक्शन बहुत लविंग है क्योंकि आपके दिल में भी प्यार है डेफिनेटली, जिस वजह से आप रीडिंग देख रहे हो, उन्हें चाह रहे हो, इजंट इट। उनके दिल में भी प्यार है। वो ज़्यादा एक्सप्रेसिव है या उनका तौर तरीका थोड़ा सा हो सकता है रोमांटिक वे में है और आपका हो सकता है बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल वे में, शांत वे में, पीसफुल वे में है। बट दोनों डिफरेंट हो लेकिन एक दूसरे के लिए बने हो तो ज़रूरी नहीं है कि you know किसी को दूसरे के अकॉर्डिंगली चलना पड़ेगा। आप दोनों इजीली एडजस्टमेंट्स कर सकते हो, कॉम्प्रिहेंशन के वजह से आप दोनों एक दूसरे को समझ सकते हो एंड आप दोनों एक दूसरे को स्पेस दे सकते हो, जिससे आप दोनों अनवर्दी भी फील नहीं करोगे और हमेशा आप दोनों को स्पेस भी मिलता रहेगा और आप दोनों के बीच में कोई दरार भी नहीं आएगी। प्यार हमेशा बना रहेगा और एक दूसरे के प्रेजेंस को, एक दूसरे के कंपनी को अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। ओके सो गाइस ये थी आप लोगों की रीडिंग। आई होप आपको पसंद आए। अगर पसंद आए तो please do like, comment, share and subscribe guys. और आपको अगर एनर्जाइज क्रिस्टल चाहिए लव लाइफ को बेहतर बनाने के लिए तो आप मुझे गिवन व्हाट्सएप नंबर पे, इंस्टा आईडी पे कांटेक्ट कर सकते हो। आपकी details and reason and wishes के अकॉर्डिंगली पर्सनलाइज्ड परफेक्ट क्रिस्टल आपको दिया जाएगा। तो ज़रूर आप मैसेज कीजिए व्हाट्सएप में, इंस्टा में। सो मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय।